नमस्कार दोस्तों अब हम सुरू कर रहे हैं करंट जीके की सीरीज में प्रसिद पुरुसकार पिसले एक दो सालों में जो प्रसिद पुरुसकार मिले हैं राश्ट्रिय अंतराश्ट्रिय वो सब हम देखने वाले हैं तो ये विशेस रूप से 1st grade के लिए उपयोगी है क्योंकि उसमें तो टोपिक ही दियावा है इस पेसली की प्रसिद पुरुसकार और अन्य प्रिक्षाओं में भी उपयोगी रहीगी ये कलास तो सबसे पहले देखते हैं अंतराश्ट्रिय बुकर पुरुसकार किताबों का जो वीडियो लगाया था मैंने प्रसिद पुरुसकें उसमें हमने गितानजली पुरुसकार की ती गितानजली की जो है रेत समादी टॉंब ओप सेंड तो इनको बुकर पुरुसकार मिला है अंतराश्ट्रिय बुकर पुरुसकार गितानजली स्री ये है तो यह इस परकार के नहीं कि तो यह आप याद रखें कि रेत समादी किस की पुस्तक गीतांजली की ठीक है और जैसे में देखो अंजली पुस्पांजली सरमर्पित करते तो रेत में समादी को अंजली समरपित की तो इसे आप ट्रिक याद रख सकते हैं पुस्पांजली वेसे हिंदी बासा की पहली पुस्तक है जिसे अंतराश्ट्रे बुकरपुस्कार जो है वो मिला है ठीक है और फिर इसका अब यह हिंदी की एक तो अंग्रेज इसको कैसे पुस्कार से आप ट्रिक से याद रख सकते हैं तो अंग्रेज जी अनुवादिस का नाम हो गया टॉम बॉप सेंड ठीक है सेंड का मतलब होता है धूल मिटी तो यह है गितांजली आगे देखो प्रसन निसित रूप से अगर पुरुस्कार का प्रसन आया तो इस वीडियो की नीचे लिंक है या फिर सर्च कर लेना जी के भाई मुकेस धाका नाम से अगला है पदम पुरुसकार बारत में जो प्रमुक पुरुसकार सबसे बड़ा पुरुसकार है भारत रतन उसके बाद में आते हैं पदम पुरुसकारों का नंबर पदम पुरुसकारों में भी त ठीक है, पद्म विभूशन, चार विभूतियों को, चार प्रसी दस्तियों को मिला है, पद्म विभूशन, यानि पद्म पुरुसकारों में यह सबसे बड़ा है, पद्म विभूशन, फिर देखो नाम छोटा हो जाएगा, पद्म विभूशन, एक अकसर कम हो गया न, तो उस से चोटा फिर पदम स्री और कम होगे अक्सर तो उससे छोटा तो इस प्रकार से आप याद रखें तो यह चार लोगों को मिला है सूसरी सूसरी प्रभा अत्रे पॉंट की साइस ठीक ना दिखाई दे रहा होगा आपको परभा अत्रे कला के छेत्र में देखो चारों नाओं याद रखने जरूरी है और छेतर भी याद रखना जरूरी है रादे शाम खेमका, साइते और शिक्षा, जनरल वीपिन रावत, शिविल सेवा, ये तो आपको याद रहे जाएगा, कल्यान सिंग, राजनिते के थे, लोक कारी है, तो ये दो का है, तो परभा अत्रे कला है, औ देखो रादे शाम, तो रादे शाम तो भगवान का नाम है करसंजी का, तो वो शिक्षा देते हैं, और परभा अत्रे, तो नाम से लगना ऐसे कलाकार है, और ये आप देख लीजे जैसे, जनरल वीपिन रावत है, ये परभा अत्रे हैं, अत्रे आर्ट ऐसे याद रख सकत फिर आता है पदम भूसन अब ये क्या है 17 लोगों को मिला है तो 17 की नाम याद रखना कठिन होता है और कोई भी दूसरे राज्य का है तो उसका फिर क्यों याद रखे क्यों का मतलब कंपिटिशन एक्जाम की दृष्टी से फिर कोई पूछने का कोई उचिते नहीं बनता और फिर भी मानलो आजाता है तो फिर 17 का किसी को याद भी नहीं रहेगा तो इतने संख्या याद रख लेएं कि पदम भूसन 17 को मिला जिसमें दो राजस्तानी है ये इंपोर्टेंट है दो राजस्तानीों को भी मिला है कौनसा पदम भूसन दो नंबर का जो पुरुसकारणा सबसे बड़ा तो एक तो है देवेंदर जाजडिया जो की चुरू जिले से हैं और खेल, खेल में क्या फैंकते हैं ये भाला फैंकते हैं और पेरा खिलाडी है यानि देव्यांग खिलाडी है ओलम्पिक में मेडल लेके आगए कई वार स्री राजीव महरसी शिविल शेवा में ये मुख्य सचीव भी रहे हैं तो दो को मिला है पदम भूसन और अन्य हस्तियों की बात करें भारत की तो गुलाम नमी आजाद अभी चर्चा में रहे पार्टी छोड़ दी थी रिसे सत्य नडेला ये सीयो और साइरस पुना वाला ठीक है वेक्षिन वाले वो तो इनको भी मिला है तो इस परकार से जो है मिला तो ये दो आप जरूर याद रखना पदम सरी तो 107 को मिला है वालांकि सवाय अब की आपादे में 107 वित बधरी संख्या है बहुत कम है मगर फिर भी हमें 107 के नाम याद नहीं रखने आपको केवल 3 राजस्तानियों के नाम आप याद रख लेना जिनको पदम स्री मिला है तो राजस्तानियों को कुल 5 पदम पुरुसकार मिले है पैसे, पदम, पैसे, पांच याद रख लेना जिसमें से तीन और दो कानुपात है तीन है पदम भुसन और नहीं दो है पदम भुसन और तीन है पदम स्री ठीक है दो तीन ऐसे याद रख लेना आप तो तीन कौन है जो पदम सरीवाले चंदरपरकास, दिविवेदी, कला के छेतर में अवनी लेखर आप जानते हैं खिलाडी, पेरा अलंपिक और पेरा खिलाडी है और अभी पेरा अलंपिक में गोल्ड जीता, कांसेबी जीता सूटर, निसाने वाजी में राम दयाल, ये कला के अंदर है तो ये तीन नामें आप याद रखना अब ये फोटो भी आपको दिख रही होगी जैसे ये है पदम भूसन और ये भी है पदम भूसन एक और दो, दो लोगों को ये राजियो महर सी, देविंदर जाजडिया, अब पुना है पदम स्री में एक पदम स्री स्री चंदर परकास दूसरे हैं पदम स्री में राम दयाल और तीसरी है अवनी लेखरा तो ये तीन और दो, पांच तो याद रखें परसन अगला कैसे भी पूस सकता है कुल कितने मिले किसको पदम भूसन मिला किसको पदम स्री मिला पदम भी भूसन नहीं मिला रहान रखना हो गया कलियर तो आगे अंतर राष्ट्री है बाल शांती पुरुसकार 2021 ये जो पुरुसकार है आप मुझे अगले वीडियो में बता देवें कि पॉंट साइज छोटी तो नहीं न ठीक है कि आपको दिखाई दे रही हो कलियर नहीं तो और बड़े कर देंगे वीहान और नव अगरवाल दिल्ली के हैं ये इन्होंने कुछ प्रयावन समंदी कुछ गरीन एनरजी के लिए अविसकार किया वीहान और नव अगरवाल अब आ जाता है नोबल पुरुसकार इसका प्रसन अगर पूस्त है तो थोड़ा कठिन माना जाता है क्योंकि भूल जाते हैं वीदार्थी भूल जाते हैं कि इनके नाम थोड़े अटपटे होते हैं विस वैस तरके हैं तो देखो नोबल पुरुसकार किस्ता अपना हुई थी 1865 में सर अलफ्रेड नोबल ने खुद नहीं की थी फिर इनके मर्त्य हो गई तो फिर वो चल रहा आगे भी स्वीडन के थे ये रसायन अगे और इंजिनियर 1866 में चलब से ये इmportent है कि नोबने dynamite का विसकार किया ठीक है और ये जानकरी के लिए अलगकि यहां से को जूसन नहीं बनेगा क्योंकि विज्यान का जाता है और दुनिया बर में जैसे किस छैत्र में यह पूर सकते हैं तो किस छैत्र में दिया जाता है अब है फीजियोलोजी एंड मेडिसिन यानि चिकित्सा के चेतर में नोबल पुरस्कार किसको मिला है तो परसंद पुछा जा सकता है कई-कई एक्जाम से पूछ थे हैं पूछ लिया जाता है आदेस प्री में एक सर पुछा जाता है फैस्ट ग्रेड में भी ए सांतिक अनोबल पुरस्कार की फिर उसके बाद में बाकी होंगे तो अक्टूबर में तो आपके एक्जाम है तो कोई दिकत है नहीं उसमें याद नहीं रखना और अभी तो क्यों नोमिनेट हुए हैं कुछ लोग तो चिकित्सा का डेविड जूलियस और अर्देम अटा प परकार का उप्शन में जोड़ा आपको मिलेगा यह नहीं कि एक नाम यह गुशा दिया दूसरा इसका गुशा दिया फिजिक्स का जो है बहुतिकी का इस्यू को रोमाने बे कलोस हैसलमेन और जियो और जियो पेरिशिक तो एक नाम को आप पकड़ लो फिजिक्स यानि बह इन्होंने तो देखो तापमान और जो इसकिन का इस परस वगर है उसको लेकर और इन्होंने जो है पर्थ्वी की जलवाई वगर जो है उसको लेकर कुछ अनुसंदान किया और केमिस्ट्री जो है इसका बेंजामिन लिस्ट तो बेंजामिन ठीक है जैसे बेंजीन वगर आ तो इसे ट्रिक्स या आप याद रख सकते हो तो इनको भी ये सोध का कमी पूछते हैं आप कितना ज्यादा लिट्रेचर का अब्दुल ये इंपोर्टिंट है इनका पुछा जा सकता है अब्दुल रजाक गुर्णा है तो इनको भी जो है ये मिला है उपनिवेसवाद वगर के परवहों के उपर ठीक है तो ये अब्दुल रजाक खा जरूर याद रखना और सांती वाला भी याद रखना है मारिया रेशा और दमित्री मुराटोग बही किशी को भी जैसे कहते हैं मार के आजाओ पीट के आजाओ रेशा मार रेशा में गुष्य में तो कहते हैं नहीं वेशा नहीं करना सांती रखें ठीक है मूरा टोव, यानि मूरा टोव, मन मुटाओ, इसे याद रख लो, इसको मिटाओ और सांती बनाए, रखो इसे कोई भी ट्रिक से आप याद रख लो तो इन्होंने लोगतंतर वगर आदे के उपर जो प्रियास किये, इसके लिए मिला है और छटा जो है, वो है एकोनोमी का, ये भी इंपोर्टेंट है तो इसको आप कार्ड से याद रख लो, इकोनोमी में क्या होता है, आपके पास A.T.M. कार्ड, क्रिडिट कार्ड तो Card से आप जोड़ के याद रख सकते हो घीक है और Card आती में आ जाता है तो जोस आ जाता है और जोस जोस में जाते हैं और गुई मतलब go और कहां पे A-TEAM में जाते हैं कि चाव भी Card में ले जाते हैं बैसे ठीक है तो अब है वीरता पुरुषकार तो अपने देखो पदम पुरुसकार हो गए, ठीक है, नोबल हो गया, पढ़ लिए अब वीरता पुरुसकार हालां कि देखो एक बात और बता दे, इस पीडियाप में 6 पेज है, इसमें कम्पलीट एक साल का हुआ तो है, एक देट साल का, मगर अभी भी एक इसका पार्ट और आएगा, दस-पंद्रे मिनिट का, पार्ट टू, उसमें हम कोई और जो रह गए हैं, वो और करवा देंगे, वीर्था पुरुसकार जो है, वीर चकर, कीर्टी चकर, सोर्य चकर, देखो वीर चकर, महावीर चकर, परव्वीर चकर, ऐसे होते हैं, तो वीर चकर जो है, वो मिला है, अभी नंदन, वर्दमान, याद होगा, मुझ्छों से आप जान गए होंगे, केप्टन, जो पाकिस्त है यहांतिकाल के दुरान भी कोई वीर्टा का परदरसन होता है कोई छोटी मोटी मूट बेड होती है यह मानलो देश के अंदर ही कोई वेवस्ता हो कहीं जाना हो तो और सोध यह चकर जो है यह मेजर विभूती संकर दोंडियाल नायव सोवेदार सोमवीर मेजर महेश कुमार भूरे को तिनों को जो है दिया गया है ऐसा दान भीरता के लिए दिया जाता है इंद्रा गांदी सांती पुरुषकार याद रखना इंपोर्टेंट है यह है एक सामाजिक संक्ठन देखो पर्थम नाम है यह इंद्रा गांदी सांती इसका पुरा नाम है अंतराष्ट्रिय निरस्तरी करण वगरे के लिए दिया जाता है तो एक सामाजिक संक्टन है जिसका नाम है प्रत्थम वो क्या करता है बच्चों की शिक्षा की गुणवता के लिए काम करता है जो वंचित बच्चे है उनके लिए उसको मिला है इंपोर्टेंट है याद रखना ठीक है बिहारी पुरुषकार तो इसमें क्या है की रसना का पूस लेते हैं मधू कांकरिया को हम यहां थे के लिए मिला है मधू कांकरिया उन से पुछा कि वह आप कहां थे कि हमने तो भुषा बिहार गए कि नहीं हम यहीं थे हम यहां थे तो इसे आप ट्रिक से याद रख लेना अलंकि यह बिहारी बिहार से नहीं है यह बिहारी जो जेपुर के माराज़ा थे ना जे सिंग उनके दरबारे में रहते थे कवीवर बिहारी उनके नाम से ICC International Cricket Council के पुरुसकार नहीं है यह पुरुसकार है सबसे बड़ा खेल पुरुसकार क्या नाम था राजीव गान्दी खेल रतन मगर अब उसका नाम बदल दिया गया है और उसका नाम कर दिया गया है मेजर ध्यान चंद ठीक है तो पुरुसकार का नाम पहले ये था अब ये भारत का सर्वोच सबसे बड़ा खेल पुरुसकार है ये इसके बाद में आता है अरजुन अरजुन अवाड तो 2020 में कुल 12 खिलाडियों को देखो ये संख्या भी याद रखना जैसे पदम राजस्ताने को पांच को मिलाना वेसे ये कुल भारत के 12 खिलाडियों को मिला है मेजर ध्यान चंद और अरजुन पुरुसकार जो वो 35 को मिला है तो दोनों ही संख्या जो है आप याद रख लेना अब हम देख लेते हैं जो भारत के खेल रतन जो है वो ठीक है तो किन किन को खेल रतन दिया गया उसमें आपके परमुख जो नाम है बारत के खेल रतन जैसे देखो नीरत चोपड़ा ठीक है फोटो दीख रही है और जूम करूँ आपको दो दीख रही है ना और ये है रवी दहिया कुस्ति में ये बाला फेंक में लवलिना बॉर्गोहेन बॉक्शिंग में ठीक है पी आर स्रीजेस अवनी लेखरा मिताली राज तो किस किस को किस किस में मिला है तो ये लिश्ट आपको याद रखनी है निरज चोपडा इनको मिला है बारह खेलाडी है न ये तो बारह में 10 और निचे 280 12 तो तो निरज्चोपड़ा तो यहां देखो प्रस्फन क्या सकता है कि निम्न में से किसफ़ाड़ी को खेशल रतन पुरुसकार नहींDR यह बन सकता है चार नाम दिये सुर्सक एक नहीं मिला उसका दे दिया तीन मिला या फिर यह बन सकता है कि कौन सा खिलाड़ी का कौन सा च्हेतर है जिसे निरचोपड़ा किस खेल गे तो एतलेटिक्स में तो बहुत सारी चीज़ां जाती है तो क्या करते हैं बाला फेंक ठीक है रवी दया कुस्ति पियार स्रिजेस होकी ठीक है लवलीना मुक्यवाजी सुनील चेतरी फुटबोल मिताली राज किरकेट यह इंपोर्टेंट है क्यों क्योंकि राजस्तान की जेपु मिला है मिताली राज को परमोद भगत बेड़ मिंटन पेरा खिलाडी है जैसे दिव्यांग में आते हैं सुमित अंतिल पेरा खिलाडी है एतलेटिक बाला फेंक में आउने लेकरा पेरा है निसाने बाजी में दस मिटर और पचास मिटर कर्षणानागर जेपुर की है राज सिंग होकी में है ठीक है अब किन को दिया जाता खेल रतन और अरजुन पुरुसकार तो जैसा कि हमने बात की कि वही जैसे टोप में है तो मेजर ध्यांचंद पुरुसकार जो है ऐसाधन पदरसन करते हैं जैसे मान लोग कोई विश्व इस तर पे बेया उलम्पिक में पद जो है नार्वे के मेगनस कालसन वो इनकी बराबरी कर चुके हैं तो 1901 में में इनको पहली बार राजियो गांदी खेल रतन दिया गया था तब से इस पुरुसकार गिस्ता अपना हुई और इसमें 25 लाख रुपे और प्रस्वस्ति पत्र दिया जाता है और रुपे की बज अपने है दूसरा है यह और इसमें क्या होता है चार वरस तक बहुतर प kitchen होता है ना तो जो है यह दीा जाता है कलियर तो अरजुन पुरुसकार हो गए और मेजर ध्यांचन land बारे लोगों को अरजुन 35 लोगों को बारे में भी राजस्तान के जो उनका आप नाम जरूर याद रखें अवनी है और कर्शनानागर है और अवनी है मिताली राज है तो इस परकार से कर्शनानागर मिताली अवनी अब इसके बाद में भारत रतन की बात करें तो भारत रतन है ही और ये 2019 में दिये गए थे उसके बाद में नहीं दिये गए क्यों जुरुनी के हर साल दे जब जब लगता है सरकार को तब तब जो ये दिया जाता है तो तीन विबूतियों को महानस्तियों को दिया गया पर्णवदा नाना जी देश मुख और भूपेन हजारीका ठीक है तो याद रखना आप कैसे भी ट्रिक्षे कि पर्णवदा पर्णवदा पर्णमुखर जी नाना जी और भूपेन हजारीका तो ये पूरव राश्ट्र पती ये सामाजिक चेतर में मिला नाना जी और भूपे नाजारिका को संगीत के चेतर में ठीक तो चेतर याद रखना और यह संख्या भी याद रखना मतलब 48 यह करम इनों ने कर दी एक साथ में दिया गया तो 48 वा लेटेश्ट आप याद रख सकते हो यह इनका तीना को भी पूछ सकते हैं ग्यान पीट पुरुषकार शित्यावन वा तो यह नहीं पूछेंगे सपनवा शित्यावन वा हां कई बारे से देते हैं कि शित्यावन अच्छा है जो कि समेधान के अंदर है उसमें स्रेश्ट लेखन के लिए ग्यान पीठ नाम से पता चला है तो यह नहीं है है और तो थ्यान रखना आप नील मनी पहले थे बढ़की बार जो वह दामोदर और पहले थे नील मनी तो उतकरिष्ट के लिए हैं अब हैं साइटे अकादमी साइटे अकादमी भी जो साइटे अकादमी है एकेट में उसके द्वारा दिया जाते हैं और इसमें एक लाक रुपे और परस्वस्ति पत्र दिया जाता है हिंदी भासा के लिए अंग्रिजी के लिए राजस्तानी के लिए संस्क्रट के लिए तो ये भी भारत की कई बासाओं में सभी बासाओं में दिया जाते हैं सारे तो याद रखने नहीं है परसन कहां से पूछा जा सकता है तो आपके शिदा शिदा राजस्तानी से पूछा जा सकता है या पूछा जाएगा ये म और अंग्रे जी का नमीता गोखले को थेंगES टू लीव बिहाइंड अभी अंग्रेजी में हैं तो आराम से यह पटा लग जाएगा वेड़ यह नाम याद रखने है नमीता गोखले टीक है धिस टू लिव भी paradise तो और राजस्तान अबासा के लिए मिठेस है ये मिठेस मिठेस ठीक है मिठेस निर्मोही मुगति कविता है तो इसको आप रट लेना मिठेस निर्मोही मुगति को साहित अकादमी मिठेस निर्मोही को मुगति के लिए साहित अकादमी ठीक है तो देखो मिठेस नाम यह ना म उगती और साहित एकादमी संस्क्रत के लिए विंधेस्वरी प्रसाद को विले को सरजती संखनाध किल के लिए साहित एकादमी बाल पुरुसकार दोजारीकिस ये बच्छों से जुड़ी भी कोई साहिती लिखा जाता है उसके लिए तो हिंदी का देवेंदर मारवाडी बाल साहथे और वह बाल साहथे और वह कई पानी का रुखाला किसकी रचना तो की रचना है तुन अच्छा करेंगे तो आपकी कीरति चावूं और फेलेगी वह यह बहुत अच्छा वेगति है तो इसे ट्रिक्स याद रखें पृशकार देता व्या सम्मान किसको मिला 130 वह था यह असगर वजाहत को दिया गया है रचना है महा बली नाटक है यह यह समान 10 वर्सों की आउदी के दोरान कोई उत्रष्ट रचना होती है उसको दिया जाता है अब अंतराश्टी होकी महासंग का पुरुसकार स्वरस्रेश्ट पुरुस पले गुर्जीत कोर कई कई बार क्या है वो महिलाओं से सम्मंदित जिसे महिला विश्व कप किरकेट किसने जीता इसे परसन भी एक्जामिनर पूछते हैं शीनेमा की बात करें फिल्म विल्म की देखते होंगे फिल्म बीच-बीच में टाइम मिलता तो आप देखते होंगे जो परसिद फिल्म हैं उनमें से दिया जाता है तो सरस्रेष्ट हिंदी फिल्म तुलसी दास जूनियर फिचर फिल्म सुराराई पोटक टू पोट्टू ए कोट्टू तमील फिल्म आई ये निर्दे सक्या सुधा कॉंगरा सुर्यश्ष्ट अभीनेता अजे देवगन फिल अंतराष्ट्रिया सबसे बड़ा पुरुसकारा फिलम जगत का विश्व का तो यह फिलम ती कोड़ा इसको मिला है इसमें क्या होता है अलग अलग शेत्रों मिलता है तो संगीत में और में तो सबसे ज़्यादा है इसको बाउन में अंतराष्ट्रिया फिलम होत्सव फिलम गो वाड रिंग एक साथ यह एंडियन फिल्म-personality of the year यह लक्षय वाट दिया गया तो यह मिला प्रसून जोसी और हहिमा वाली विग्यान के पेपर है साथ पेपर है उनकी PDF को आप डाउनलोड कर सकते हो मोबाइल में और प्रिंट भी निकाल सकते हो 7-7 में मोबाइल में आप मोग टेश्ट लेकर अपने रेंक भी देख सकते हो दिन के दो टेश्ट करो तो भी आप 30 दिन में 6 टेश्ट कर सकते हो तो यह जो है आपके अभ्यास के लिए उप्योगी है यहीं पर एक अमरत और अभ्यास टेश्ट सरीज भी राजस्तान जिक्ते क यह सारी चीज़ें यस गुरू अप्लिकेशन पर आपको मिलेगी, उसका लिंक यहीं पर भी है, वीडियो के निचे भी है, तो आप जरूर इसको विजिट करें, इसका एक वीडियो हो रहेगा, पुरुस्कारवाला, तो बने रिये चैनल पर धनेवाद.